Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, lecture number 29 है of MCQs on uh, Indian Freedom Struggle, very important for your UPSC, EPFO, AOEO and apfc exam. आज के इस लेक्चर में हम 15 इंपॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करेंगे इस लेक्चर के अंदर, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो लेक्चर को अच्छे से समझना है और क्योंकि अब एग्जाम पास है, कोशिश करनी है कि जितना हो सके उतना लेक्चर के अंदर ही चीज़ों को ग्रैब कर लेना है। पीडीएफ फाइल्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। एंड अगर आप एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स ले रहे हैं तो आपको अलग से पीडीएफ के लिए सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, you can get it into the MCQ combo course itself. और इसमें industrial relation, labour law, Social Security, GAP के एमसीक्यूज आपको मिलते हैं। UPSC EPFO code आपको यूज़ करना है for 50% discount. For apfc students इसके अंदर इंश्योरेंस के भी कुछ टेस्ट हमने डाले हैं। Okay, so let us quickly start. पहला question, which of the following led to the introduction of English education in India? English education 2018 में सिविल सर्विसेज में पूछा गया था। English education, Charter Act of 1813, General Committee of Public Instruction 1823, Orientalist and Anglist controversy. Okay, so English education से रिलेटेड इसमें क्या आएगा? Option A 1 2, B 2, C 1 and 3, D 1 2 and 3। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पर आपका दोस्तों डी। देखो, ओरिएंटलिस्ट और एंजलिस्ट की तो सारी की सारी कंट्रोवर्सी ही ये थी। ओरिएंटलिस्ट क्या कह रहे थे कि इंडिया के अंदर जो इंडियन लैंग्वेजेस हैं उसको एनकरेज किया जाए, इंडियन स्टडीज़ को एनकरेज किया जाए। और एंजलिस्ट कह रहे थे नहीं, आप इसको जो English as a medium of instruction को लेकर के आएँ एंड जो इंग्लिश लिटरेचर है या इंग्लिश जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है उसको इंडिया के अंदर आप लेकर के आएँ, वो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन होना चाहिए, वो स्टडीज़ होनी चाहिए। तो डी तो अपने को बड़ा इजीली समझ में आ जाता है, 3 तो होना ही होना था, तो ऑप्शन ए और बी का तो स्कोप ही नहीं था। चार्टर एक्ट और General Committee of Public Instruction के अंदर क्या है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो चार्टर एक्ट हम थोड़ा सा अच्छे से देख लेते हैं, क्योंकि चार्टर एक्ट 1813 काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें से और भी सालों के अंदर क्वेश्चन आया, अभी आगे एक और क्वेश्चन भी मैं आपको दिखाऊंगा, वो भी चार्टर एक्ट में से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया था। सो देखो पहला आ, क्या, आ, सबसे पहले तो आ, अब इंग्लैंड के अंदर क्या हुआ था, कंपनी बहुत टाइम से, ईस्ट इंडिया जो कंपनी थी वो बहुत टाइम से इंडिया के अंदर व्यापार कर रही थी। तो जाहिर सी बात है यूरोप में और ब्रिटेन में और भी कंपनीज होंगी, और भी बिजनेसेस होंगे, वो भी कह रहे होंगे यार हमको भी भारत में जाकर के पैसा कमाना है, ठीक है। अभी तक तो कंपनी की मोनोपोली चल रही थी इंडिया के अंदर कि ट्रेड अगर इंडिया के साथ कोई कंपनी करेगी ब्रिटेन में तो वो जो है ईस्ट इंडिया कंपनी करेगी। लेकिन धीरे धीरे जो स्पिरिट ऑफ लेसेस फेयर जो आप इकोनॉमी के अंदर पढ़ते हो, फ्री मार्केट, उसका कंसेप्ट आ रहा था। ओके, साथ ही साथ नेपोलियन का भी एक थ्रेट था, जिसकी वजह से जहां जहां पर नेपोलियन रूल कर रहा था वो पोर्ट्स जो हैं वो ब्रिटेन के लिए बंद होते जा रहे थे। अब अल्टीमेटली और ज़्यादा प्रेशर बढ़ रहा था बिजनेस हाउसेस का, क्योंकि उनको बाकी जगहों पर ट्रेड करने को मिल नहीं रहा था, तो वो कहेंगे कि हमारे लिए भी भाई ये ईस्ट के डोर्स खोलो, इंडिया जैसी कंट्रीज में जाकर के हम भी ट्रेड करें। तो 1813 का एक्ट मेजरली इन ग्रीवियंसेस को रिड्रेस करने के लिए एक तरीके से लाया गया। तो सबसे पहले तो इस एक्ट ने क्या किया, इस एक्ट ने बोला कि जो कंपनी की मोनोपोली है ना इंडिया के साथ ट्रेड पे, वो ख़त्म कर दो। यानी कि अब बाकी की जो कंपनीज हैं वो भी आकर के हिंदुस्तान में ट्रेड कर सकेंगी। बट दो चीज़ों में कंपनी ने अपनी मोनोपोली को रिटेन किया, एक चाइना के साथ व्यापार और दूसरा चाय पत्ती का व्यापार। इसमें अभी भी कंपनी की मोनोपोली थी, तो चाइना के साथ जो व्यापार होगा वो भी सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी करेगी और चाय पत्ती का व्यापार भी ईस्ट इंडिया कंपनी करेगी, बाकी व्यापार के लिए बाकी कंपनीज के लिए भी खोल दिया गया। उसके बाद जी कंपनी को बोला गया कि भैया जो भी आपके शेयर होल्डर्स हैं आप उनको डिविडेंड पे करेंगे, जितना भी आपका भारत के अंदर रेवेन्यू होगा उसका 10.5% डिविडेंड आप अपने शेयर होल्डर्स को देंगे। तो distribution of resources to different stakeholders, वो भी एक यहाँ पर पॉइंट आ गया। चार्टर एक्ट ने ये भी बोला कि कंपनी के जो भी टेरिटरीज हैं उसके पास, या जो भी रेवेन्यू इन टेरिटरीज से आ रहा है वो अगले 20 साल के लिए उसके पास और उसको दे दिया गया। तो टेरिटरीज अभी भी कंपनी ही होल्ड करेगी, बाकी लोग आकर के ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। अब ये जो पॉइंट है ये इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि यहाँ पर पहली बार टेरिटरी से रिलेटेड कुछ एक्सप्लिसिटली डिफाइन किया गया। यहाँ पर सीधा सीधा बोला गया कि भैया सॉवरेनिटी तो क्राउन की ही है, एक तरीके से ये बोल दिया कि जगह ये क्राउन की है, ये जो टेरिटरीज है ना कंपनी के पास, ये है तो क्राउन की, हम तो तुम्हें सिर्फ और सिर्फ एक तरीके से तुम्हें तो पोजेशन दे रहे हैं, तुम्हें एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक के लिए दे रहे हैं। तो पहली बार कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन जो ब्रिटिश टेरिटरीज के ऊपर इंडिया के अंदर उसको एक्सप्लिसिटली डिफाइन किया गया एक एक्ट के अंदर, ओके। उसके बाद जी बोर्ड ऑफ कंट्रोल की पावर्स को भी इसके अंदर एनलार्ज किया गया। उसके अलावा इस एक्ट ने बोला कि एक लाख रुपया, वन लाख रुपीस जो है उसको सेट असाइड करना पड़ेगा for the revival, promotion and encouragement of literature, learning and science among the natives of India. तो बेसिकली ये इंग्लिश साइंस लिटरेचर की यहाँ पर बात हो रही थी, और यही हमारे क्वेश्चन के अंदर भी था ना कि भाई इंग्लिश एजुकेशन, तो चार्टर एक्ट ऑफ 1813 इसीलिए यहाँ पर आ जाता है। उसके बाद जी जो भी, अब देखो पहले होती थी ना प्रोविंसेस होती थी, मद्रास, बॉम्बे, कैलकटा। अब यहाँ पर ये बोला गया कि कोई भी जो मद्रास की काउंसिल है, बॉम्बे की काउंसिल है या कैलकटा की काउंसिल है, वो जो भी रेगुलेशन बनाएंगे उसको ब्रिटिश पार्लियामेंट के सामने पेश करना होगा, ठीक है। सो एक तरीके से आप ये लगा लो कि अब जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस बनेंगे वो भी पार्लियामेंट अप्रूव करेगी। तो एक तरीके से अगेन ब्रिटिश टेरिटरीज के ऊपर एक्सप्लिसिटली डिफाइन कर दिया ना कि है तो ये ब्रिटेन के क्राउन के अंडर। हमने तो सिर्फ पोजेशन दिया हुआ है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया। साथ ही साथ कंपनी को ये भी बोला गया कि आपको अपनी कमर्शियल ट्रांजैक्शंस, यानी कि जो आप व्यापार से पैसा कमा रहे हो, जो भी आपका व्यापार का लेन देन है, और टेरिटोरियल रेवेन्यू, जो लैंड रेवेन्यू वगैरह आप कलेक्ट कर रहे हो, उसके लिए आपको अलग-अलग अकाउंट्स मेंटेन करने हैं, ताकि हमें पता चल सके कि आप कमर्शियली कितना पैसा कमा रहे हो और, अ, लैंड रेवेन्यू टेक्सटा से आप कितना पैसा कमा रहे हो। ठीक है जी। एंड जैसे कि हमने पहले भी देखा, बोर्ड ऑफ कंट्रोल की जो, अ, पावर्स थी उसको प्रॉपर डिफाइन किया गया और उनको एनलार्ज भी किया गया चार्टर एक्ट ऑफ 1813 के अंदर। जनरल कमेटी की बात करें तो general committee on public instruction, इसके अंदर वो ओरिएंटलिस्ट और एंजलिस्ट का ही डिबेट चल रहा था, जिसमें एंजलिस्ट ने बोला कि जी गवर्नमेंट की जो स्पेंडिंग है एजुकेशन पे वो मॉडर्न स्टडीज़ के ऊपर, यानी कि अगेन इंग्लिश लिटरेचर को यहाँ पर एनकरेज किया जा रहा था, और ये नाइनटीन ट्वे-, ए, से 1823 के अंदर ये आपकी कमेटी बनी थी। तो ये तीनों चीज़ें जो हैं आपकी अब किस चीज़ की हो गई, इंग्लिश एजुकेशन की हो गई। चार्टर एक्ट भी हो गया, जनरल कमेटी भी हो गया और एंजलिस्ट वर्सेस ओरिएंटलिस्ट डिबेट भी हो गया। सेकंड क्वेश्चन पे आ जाएंगे। Uh, who among the following were the founders of Hind Mazdoor Sabha established in 1948? Hind Mazdoor Sabha. अब आप ये लगा लो कि ये लेबर लॉ या Industrial Relations के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो गया। कृष्णा पिल्लई ऑप्शन ए में है, E M S, uh, Namboodiripad and K C George, B में J P Narayan, Deendayal Upadhyay and M N Roy, C में P Ramaswamy Iyer, K Kamaraj and Veeresalingam Pantulu, D में Ashok Mehta, T S Ramanujan and G G Mehta. Correct answer है यहाँ पर आपका ऑप्शन डी। ये बड़े फैक्चुअल से क्वेश्चंस हैं और इस टाइप के क्वेश्चन आंसर इसमें तो गेस वर्क देखो बिल्कुल भी चलता नहीं है, या तो आता है या नहीं आता वाला सिनेरियो होता है। सो अगर आप देखोगे, अ, हिंद मजदूर सभा में तो जो फाउंडिंग कॉन्फ्रेंस, अ, थी, जो पहली कॉन्फ्रेंस थी, उसमें अशोक मेहता को एज जनरल सेक्रेटरी, ठीक है जी, अ, ये कॉम लगाते थे आगे, कॉमरेड के लिए होता था ये बेसिकली, ठीक है। G G Mehta and V S Mathur ये सेक्रेटरीज बने, M S Maniben Kara and T S Ramanujan were elected as vice president. तो ये जो बेसिकली फाउंडिंग कॉन्फ्रेंस के जो मेंबर्स बने उन्हीं को हम लेकर के चलते हैं कि ये फाउंडिंग मेंबर्स भी थे, तो यहाँ से अपने को ये क्लियर हो जाता है। Next question, consider the following, uh, events. The first democratically elected communist party government formed in state in, in a state in India. पहली बार किसी स्टेट में कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनी। दूसरा, इंडिया का largest bank Imperial Bank of India was renamed State Bank of India. Option 3, Air India was nationalised and became the national carrier. Option 4, Goa became a part of independent India. देखो अब इसमें से कुछ तो ना बच्चों को बहुत क्लियर होते हैं, जो पढ़ के जाते हैं बच्चे वो बहुत क्लियर होते हैं, जो बहुत क्लियर होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ।
कि भाई गोवा का ज़्यादातर सबको पता होता है कि यार 1961 सबको याद है, ठीक है। इंडिया का जो इंपीरियल बैंक से स्टेट बैंक हुआ, ये भी ज़्यादातर जो बच्चे एक मिनिमम लेवल ऑफ स्टडी करके गए हैं उनको पता होता है। तो 1955 और 61 में तो ज़्यादातर कंफ्यूजन नहीं होती, कंफ्यूजन होती है फर्स्ट और थर्ड पॉइंट के अंदर। एयर इंडिया अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था पिछले साल में, ठीक है, क्योंकि एयर इंडिया टाटा ने दोबारा से एक्वायर कर लिया उसको, तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट भी है। पहले भी टाटा के पास था, जब ये नेशनलाइज हुआ उसके बाद फिर अब ये दोबारा टाटा के पास चला गया। तो अब अगर ये दो जनरली तो बच्चों को पता होते हैं, तो इसमें देखो मतलब कि फोर नाइनटीन सिक्सटी वन और टू अपने को क्रोनोलॉजी में अटेन करना है, यानी कि फोर टू के बाद ही आएगा। अगर फोर टू के बाद ही आना है तो ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी तो मेरा वैसे ही एलिमिनेट हो गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी मेरा एलिमिनेट हो गया क्योंकि 1961, 1955, तो फोर तो टू के बाद ही आएगा। अब यहाँ पर दोनों ऑप्शन में फोर टू से पहले है तो एलिमिनेट हो गए। अब देखो बी, बी और डी के अंदर थ्री दोनों पर सेम है, ठीक है, तो यानी कि सबसे पहले तो थ्री, यानी कि Air India was nationalised and became the national carrier, यानी कि 1955 से भी पहले हुआ होगा क्योंकि वो स्टेट बैंक सबसे पहले है। तो एयर इंडिया आपका 1952 में नेशनलाइज हुआ था, ओके। तो यहाँ पर आपका होना चाहिए जनरली, अब थ्री हो गया, टू और फोर आपको एक ब्रीफ आइडिया है। मेन अब प्रॉब्लम आएगी कि डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड कम्युनिस्ट पार्टी सरकार कब पहली बार बनी, तो यहाँ पर जो ईयर आना चाहिए वो आना चाहिए 1957, ठीक है, 1957 के अंदर बनी थी। अभी इसका मैं पॉइंट आपको दिखाऊंगा अभी। तो अल्टीमेटली यहाँ पर आंसर आपका क्या होना चाहिए, सबसे पहले आ गया आपका थ्री, उसके बाद आना चाहिए आपका टू, ठीक है, three two and then is your one and then four, ठीक है। तो अल्टीमेटली आपका बी आंसर यहाँ पर होना चाहिए इस तरीके से, ओके। सो 1957 के अंदर कांग्रेस पार्टी की डिफीट हुई थी केरला के अंदर, ओके, और जो मार्च 1957 में हुए थे, और कम्युनिस्ट पार्टी ने लार्जेस्ट सीट जीती थी केरला लेजिस्लेचर के अंदर। और हिंदुस्तान में नहीं ही नहीं, पहली बार दुनिया में कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनी थी डेमोक्रेटिक इलेक्शंस के थ्रू, डेमोक्रेटिक वे में इलेक्शंस हुए थे और उसके थ्रू पहली बार एक सरकार बनने वाली कम्युनिस्ट सरकार, डेमोक्रेटिकली मेथड से लोगों ने आकर के वोट किया और उससे एक कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार दुनिया में पहली बार बनी थी। तो ये इंपॉर्टेंट है 1957। और एयर इंडिया का भी याद रखना 1952। अब देखो चार्टर एक्ट ऑफ 1813 के ऊपर अगेन 2019 में, पहले 2018 में सवाल पूछा था, फिर 2019 में सवाल पूछ लिया, यूपीएससी नहीं। और लोग कहते हैं कि यूपीएससी में क्वेश्चन रिपीट नहीं होता। अब आप रिपीट को अगर ये अज्यूम करके चलोगे कि वो as it is same word डाल दे तो ये स्कूल का पेपर थोड़ी है, है ना, तो कुछ तो वो वेरिएशन लेकर के आएगा ना। 2018 में उसने इशारा दे दिया था कि चार्टर एक्ट दो हज़ार तेरह, चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह इंपॉर्टेंट है। अब 2019 में अगर बच्चा उसको पढ़ के ही नहीं गया तो फिर वो तो गलती नहीं यूपीएससी की नहीं हुई ना। Number one, it ended the trade monopoly of the East India Company in India except for trade in tea and trade with China. देखो अभी हमने चार्टर एक्ट ऑफ 1813 पढ़ा है, एग्जैक्ट पॉइंट हम पढ़ करके आए हैं। तो अगर सिविल सर्विसेज की अगर मैं बात करूं तो 2018 में अगर बच्चे ने पेपर दिया था, उसके बाद अगर वो 2019 में दोबारा देने गया था और वो चार्टर एक्ट को नहीं पढ़ के गया तो उसकी गलती है, फिर वो ये नहीं बोल सकता पेपर टफ था।
It asserted the sovereignty of British crown over the Indian territories held by the company. ये पॉइंट भी अभी हमने देखा। The revenues of India were now controlled by the British Parliament. तो यहाँ पर क्या करेक्ट आंसर आपका होना चाहिए? आंसर होएगा ऑप्शन ए, रेवेन्यू अभी भी, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी के ही कंट्रोल में था, रेवेन्यू कंट्रोल में अभी तक नहीं लिया था पार्लियामेंट ने, लेकिन मोनोपोली एंड हो गई थी, सिर्फ चाइना और चाय पत्ती के, अ, केस में उनकी मोनोपोली थी। सॉवरेनिटी ब्रिटिश क्राउन ने अपनी स्टैब्लिश कर ली थी, रेवेन्यू अभी तक इस तरीके से कंट्रोल नहीं किया गया था। हालाँकि उनको ये बोला गया था कि आपको सेपरेट अकाउंट्स मेंटेन करने हैं, व्यापार का अकाउंट अलग होना चाहिए और आपका जो, अ, लैंड रेवेन्यू या जो टेरिटोरियल आपका रेवेन्यू आ रहा है वो अलग होना चाहिए। ओके, चलो next question, fifth question, consider the following pairs. 2019 में अगेन ये क्वेश्चन था, मूवमेंट्स गिवन है और ऑर्गेनाइजेशन के लीडर्स गिवन है, आपको बताना कौन सा करेक्टली मैच्ड है। All India anti untouchability league Mahatma Gandhi, all India Kisan Sabha Swami Sahajanand Saraswati, third self respect movement. Okay, so correctly matched कौन सा है इसमें? करेक्टली मैच्ड आपके तीनों, अ, जो हैं ये करेक्टली मैच्ड हैं, ठीक है। So answer will be D, anti all India anti untouchability league थी महात्मा गांधी की, ऑल इंडिया किसान सभा स्वामी जी की और self respect movement E V Ramaswamy Naicker. तो अगर all India anti untouchability league की बात करें, उस समय महात्मा गांधी जेल में थे और जेल में ही उन्होंने ये all India anti untouchability league जो है सितंबर 1932 में स्टार्ट किया था। इसके साथ साथ उन्होंने एक अपना वीकली, अ, पब्लिकेशन भी स्टार्ट किया था, हरिजन, ये 1933 में इन्होंने स्टार्ट किया था। Okay, and after his release he shifted to the Satyagraha Ashram in Wardha as he, क्योंकि 1930 में महात्मा गांधी ने शपथ ली थी कि वो साबरमती आश्रम तब तक वापस नहीं जाएँगे जब तक स्वराज नहीं जीत जाते, ठीक है। तो ये आपने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपने ध्यान रखने हैं। एंटी अनटचेबिलिटी लीग और वीकली हरिजन जेल से ही शुरू कर दिया था। ऑल इंडिया किसान सभा की बात करें, ऑल इंडिया किसान सभा बेसिकली फार्मर्स और जो, अ, एंटी फ्यूडल मूवमेंट थी इंडिया के अंदर, 1936 में इसकी फाउंडेशन हुई थी इंडियन नेशनल कांग्रेस के लखनऊ सेशन, अ, के अंदर ही एज ऑल इंडिया किसान कांग्रेस। तो ये भी याद रखना है कि, अ, कांग्रेस के कौन से सेशन में इसकी फाउंडेशन हुई थी। और सहजानंद सरस्वती जो बिहार किसान सभा मूवमेंट के, अ, लीडर थे, वही फाउ-, और बिहार प्रोविंशियल किसान सभा के फाउंडर थे, उन्हीं को पहला प्रेसिडेंट भी बनाया गया ऑल इंडिया किसान सभा का। तो ऑल इंडिया किसान सभा की फाउंडेशन के लिए भी जो क्रेडिट है सहजानंद सरस्वती को जाता है। 1920 के दशक में साउथ इंडिया के अंदर, अ, नॉन ब्राह्मण्स ने एक मूवमेंट ऑर्गेनाइज की थी, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट, और इसको लीड कर रहे थे E V Ramaswamy Naicker. Basically to raise the standards of the, uh, जो Dalit communities and, uh, basically to give them the rights. Okay, Next question, indigo cultivation in India declined by the beginning of twentieth century because of. Indigo cultivation Hindustan में क्यों डिक्लाइन हुआ बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में? Peasants resistance to oppressive conduct of planters, its unprofitability in the world market because of new inventions. Option C, national leaders opposition to the cultivation of indigo. Option D, government control over planters. तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर है that is option A. Peasants continuously resist कर रहे थे ऑपरेसिव कंडक्ट ऑफ प्लांटर्स को, स्पेशली जो आपका इंडिगो रिवोल्ट है उसके बाद से, एंड धीरे धीरे इसी वजह से इंडिगो का डिक्लाइन जो है वो होने लगा। ये क्वेश्चन बड़ा कंफ्लिक्टिंग था जब पेपर के अंदर पूछा गया था, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी भी डेफिनेटली वर्ल्ड के अंदर कम हो रही थी क्योंकि सिंथेटिक प्रोडक्ट्स आ रहे थे। ओके, और सी और डी ऑप्शन दो इतने क्लोज नहीं थे, but because of the points highlighted in NCERT, क्योंकि एनसीईआरटी में कुछ इस तरीके से स्टेटमेंट लिखी थी कि मॉडर्न टेक्निक्स भी आ रही थी, मॉडर्न टेक्नोलॉजी भी आ रही थी, बट उससे भी इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा था जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस की वजह से पड़ा था। Seventh question, Wellesley establish the Fort William College at Calcutta because, ये मैं आपके साथ पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। देखो अब अगेन ये क्वेश्चन पूछा गया है। He was asked by the board of directors at London to do so. Option B, he wanted to revive interest in Oriental learning in India. Option C, he wanted to provide William Carey and his associates employment. Option D, he wanted to train British civilians for administrative purpose in India. देखो लंदन वाले तो कभी इसकी मंजूरी में ही नहीं थे, तो ultimately board of directors London में उन्होंने कुछ ऐसा नहीं बोला। ओरिएंटलिस्ट नहीं था वेलेस्ले, तो ओरिएंटल लर्निंग को एनकरेज करने के लिए भी इसको नहीं लेकर के आया गया था, और ये विलियम कैरी एंड ऑल वाला पॉइंट भी गलत है। अल्टीमेटली वो चाहता क्या था कि यार जो ब्रिटेन से लोग आ रहे हैं, अब अल्टीमेटली उनको आकर के इंडिया के लोगों को गवर्न करना है, ठीक है, इंडिया के अंदर उन्होंने राज करना है। तो जब आप किसी देश में राज करने जा रहे हो तो वहाँ के लोगों की भाषा, वहाँ के लोगों का कल्चर के बारे में आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, तभी आप डिसीजन ले सकते हो। तो वो बस यहाँ पर जो है ताकि एडमिनिस्ट्रेशन स्मूथ हो सके और जो ब्रिटिश सिविल ऑफिसर्स यहाँ पर आ रहे हैं उनको ट्रेन कर सके एक मिनिमल लैंग्वेज और कल्चर स्टैंडर्ड्स में, उसके लिए इसको यहाँ पर इस्टेब्लिश किया गया था। तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। लेकिन इसको फिर बंद भी बहुत जल्दी कर दिया गया था क्योंकि इंग्लैंड में लोगों ने इसका अपोजिशन किया था, क्योंकि इंग्लैंड वाले क्या कहते थे कि हम सुपीरियर हैं, हमारी लैंग्वेज, हमारी लिटरेचर सब कुछ अच्छी है। तो वो कहते हैं अब हमारे बंदे जाकर के हिंदुस्तान में हिंदुस्तान की भाषा और सारी चीज़ें सीखेंगे, जिसको वो क्या कहते थे बैकवर्ड, कि बैकवर्ड चीज़ें अब हमारे लोग सीखेंगे। और इसका इतना ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ कि इस कॉलेज को अल्टीमेटली बंद करना पड़ा। Eighth question, the Vital Vidhwansak, the Vittal Vidhwansak, the first monthly journal to have the untouchable people as its target audience was published by. First monthly journal, महीने में एक बार निकाला जाता था, okay, and specially for the untouchables. So option A is Gopal Baba Welankar, B Jyotiba Phule, C Mohandas Karamchand Gandhi and D is Bhimrao Ramji Ambedkar. Correct answer है option A Gopal Baba Welankar is the right answer.
सो गोपाल बाबा वलंकर माहिर कास्ट में इनका जन्म हुआ था और गोपाल कृष्ण के नाम से भी जाने जाते हैं। विट्ठल विध्वंसन, अ, जो है या एनिहिलेशन ऑफ सेरेमोनियल पोल्यूशन 1889 में इन्होंने शुरू किया था। एंड, अ, ये बेसिकली, अ, जो अनटचेबल्स का रोल था सोसाइटी के अंदर उसके अगेंस्ट प्रोसेस, अ, प-, इन्होंने प्रोटेस्ट किया, अवेयरनेस के लिए इन्होंने काम किया। ओके, एंड विट्ठल विध्वंसक इन्होंने एक, अ, एक तो था विध्वंसन, एक था विध्वंसक। तो विध्वंसक वाज डिस्ट्रॉयर ऑफ ब्राह्मणिकल और सेरेमोनियल पोल्यूशन, ये भी ये पब्लिश करते थे। Okay, ninth question, the radical wing of the Congress party with Jawaharlal Nehru as one of its main leader founded the Independence for India League in opposition to Independence for India League Jawaharlal Nehru और उनके साथियों ने इसकी फाउंडेशन की थी। किसके ऑपोजिशन में? Finance commission, national development council, Nehru report या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। सो यहाँ पर आपका आंसर होना है correct option C, Nehru report, जो मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट आई थी। ठीक है, ब्रिटिशर्स ने चैलेंज दिया था। बेसिकली नेहरू रिपोर्ट का आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड दे देता हूँ क्या था। साइमन कमीशन इंडिया के अंदर आना था और साइमन कमीशन के अंदर कोई भी इंडियन नहीं था, तो उसके सब प्रोटेस्ट चल रहे थे। तो ब्रिटिशर्स ने इंडिया को चैलेंज, अ, कांग्रेस को चैलेंज दिया था कि भाई कांग्रेस वाले अपना एक खुद का कॉन्स्टिट्यूशन लिख करके दे दें जो सब पार्टीज सब धर्मों को मंजूर हो, क्योंकि वो इतने कॉन्फिडेंस में थे कि ये कर ही नहीं सकते ऐसा कि ऐसा कोई कॉन्स्टिट्यूशन ये बना दे जो हर किसी को मंजूर हो। तो उस केस में फिर जिम्मेदारी दी गई थी मोतीलाल नेहरू को, और उन्होंने जो बेसिकली फिर वो रिलीज किया था मोतीलाल नेहरू ने सारी पार्टीज के साथ मिलकर के, उसको बोला जाता था नेहरू रिपोर्ट। और नेहरू रिपोर्ट जब आई तो फिर जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस जो बेसिकली यंग लोग थे, रेडिकल, अ, विंग बोला जाता था इनको कांग्रेस का, इन्होंने इसका अपोजिशन किया नेहरू रिपोर्ट का और इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की इन्होंने फाउंडेशन की। ठीक है, अब देखो इसमें सिर्फ मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा, सिख कम्युनलिस्ट, ये सब अनहैप्पी थे नेहरू रिपोर्ट से। ओके, सो जो ये जवान जवान लोग थे ना, यंग लोग थे, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस जैसे, ये बोलते कि यार ये तो बेकार बातें कर रही है रिपोर्ट, क्योंकि रिपोर्ट के अंदर क्या था कि इंडिया को डोमिनियन स्टेटस दे दो। ठीक है, लेकिन नेहरू जैसे लोग अब क्या बात कर रहे थे, कंप्लीट इंडिपेंडेंस। तो इसी वजह से डोमिनियन स्टेटस को तो इन्होंने बोला ये तो बैकवर्ड स्टेप है एक। ओके, एंड अल्टीमेटली इसी के ऑपोजिशन में इन्होंने, अ, जो है आपकी इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की फाउंडेशन की, जिसका एम क्या था, कंप्लीट इंडिपेंडेंस, दैट इज पूर्ण स्वराज। Tenth question, which one of the following was an emigré communist journal of M N Roy? तो इनमें से कौन सा जर्नल था एम एन रॉय का? Kisan Sabha, worker, Vanguard, Anushilan. Answer है option C. So M N Roy communist leader थे एंड कम्युनिस्ट जर्नल वेंगार्ड के ये बेसिकली, अ, इनका जर्नल था ये, तो ये याद रखना है। अब देखो अगेन industrial relations के अंदर डाल लो इस क्वेश्चन को, लेबर के अंदर, ओके, या आप इसको हिस्ट्री के अंदर स्टडी कर लो, जैसे मर्जी कर लो। नेक्स्ट, इसको इग्नोर कर दीजिएगा 1995 को। सीक्वेंस बताना, Lucknow pact, introduction on dyarchy, Rowlatt Act and partition of Bengal. ठीक है, इजी है ये क्वेश्चन, देखो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। अगर इस क्वेश्चन को आप मुश्किल बोल रहे हो यानी कि प्रिपरेशन के अंदर कमी है। आंसर होने वाला है ऑप्शन बी, दैट इज सबसे पहले हुआ आपका पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905 के अंदर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हुआ आपका लखनऊ पैक्ट 1916 के अंदर, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका जो है रॉलेट एक्ट, ये 1919 में आया, और इंट्रोडक्शन ऑफ डायआर्की ये भी 1919 के अंदर आया। So basically introduction on dyarchy तो जो आपके मॉन्टेग क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आए थे, या जिसको आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 बोलते हो, अब दोनों 1919 में आए, लेकिन रॉयलेट एक्ट जो है वो स्टार्टिंग ऑफ द ईयर में आया था अराउंड फेब्रवरी, और इंट्रोडक्शन ऑन डायआर्की अराउंड नवंबर के अंदर आया था। तो इसी वजह से जो है पहले थ्री आएगा और फिर टू आएगा। So Lucknow pact 1916, introduction of dyarchy under Montagu reforms GI act 1919, ये दिसंबर में आया था, और जो आपका रॉयलेट एक्ट था वो फरवरी 1919 में आया था, तो इसीलिए ये थोड़ा सा डिफरेंस है। पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905। अल्टीमेटली जब ये बच्चों ने आंसर अटेम्प्ट किया था उनको दिक्कत ही सबसे ज़्यादा इन दो के अंदर हुई थी, क्योंकि दोनों की डेट तो सबको याद थी 1919, बट अब ये कंफ्यूजन हो रही थी कि अल्टीमेटली पहले कौन सा हुआ था। Next question, the Bara Dacoity was the first major venture of the revolutionary terrorists of the freedom movement in India. Bara Dacoity, option A Bombay Karnataka, B Punjab, C East Bengal, D Madras Presidency. कहाँ पर हुई थी? सो, ये हुई थी आपकी ईस्ट बंगाल के अंदर, और 1908 के अंदर ये डकैती हुई थी, which was organised by Dhaka Anushilan under Pulin Das, नाम याद रखेंगे। और इसका मेन एम क्या था? फंड्स रेज करना रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज के लिए, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। Next, which one of the following is not correctly matched? Not, इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? Jamnalal Bajaj Satyagraha Ashram at Wardha, Dada Bhau Naoroji Bombay Association, Lala Lajpat Rai National School at Lahore and Bal Gangadhar Tilak Satyashodhak Sabha. तो देखो इजी क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक के साथ ऐसी कोई सत्यशोधक सभा जो है वो एसोसिएटेड नहीं थी। उसके अंदर हमने डिस्कस किया था प्रीवियस क्लासेस के अंदर की सत्यशोधक सभा को हमने डिटेल में देखा था, कौन थे? ज्योतिबा राव फुले, ठीक है। तो डी इसीलिए आपका गलत हो जाता है। Jamnalal Bajaj was you know foundation of Satyagraha Ashram जो हुआ था महात्मा गांधी के लिए, क्योंकि उन्होंने कहा था मैं साबरमती नहीं जाऊंगा, तो इन्होंने बना के दिया था वर्धा में। दादा भाई नौरोजी की बॉम्बे एसोसिएशन थी और लाला लाजपत राय ने नेशनल स्कूल की फाउंडेशन की थी लाहौर में। नेक्स्ट, द Sarabandi और no tax campaign of 1922 was led by, इसके लीडर कौन थे? इसके लीडर थे बेटा option D Vallabh Bhai Patel. Vallabh Bhai Patel was the leader. Okay, 1922 में पटेल ने ये कैंपेन लॉन्च किया था एंड नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट था, वाइड स्प्रेड सपोर्ट मिला पूरे देश से।
Next and final question, इनमें से किस लीडर ने दादा भाई नौरोजी की ड्रेन थ्योरी को, अ, जो है, अ, बिलीव नहीं करते थे इसमें? तो यहाँ पर आंसर होगा option D sir Syed Ahmad Khan. बहुत ज़्यादा इसके अंदर डिस्कशन में जाने की जरूरत नहीं है, नाम याद रख लेना। So this is it guys, these were the quick 15 questions. I hope you guys enjoyed it and कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चैनल को ज़रूर शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then take care and bye.